सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी विषय में पाठ पंद्रह, चिड़िया की आँख। बहुत समय पहले की बात है बच्चों, जब हमारे देश में राजा पांडु राज किया करते थे और उस समय गुरु द्रोणाचार्य जो है, ब्राह्मण राजकुमारों को, कौरव और पांडव जो थे, जो क्षत्रिय थे, उन्हीं राजकुमारों को धनुर्विद्या सिखाते थे। जब उनकी शिक्षा पूरी हो गई सभी बच्चों की, तभी गुरु द्रोणाचार्य ने सोचा कि मैं उनकी परीक्षा लूँ और उन्हें एक जंगल की तरफ़ लेके चले गए। एक पेड़ पर मिट्टी की चिड़िया टांग दी, ठीक है, मिट्टी से बना हुआ एक चिड़िया टांग दिया। बच्चों, ये जो है, ये जो कहानी है बहुत पहले की बात है, जब कौरव और पांडव राज किया करते थे, ठीक है। एक मिट्टी की चिड़िया उन्होंने टांगी और उन्होंने कहा, आज मैं तुम सबकी परीक्षा लेना चाहता हूँ। देखो, उस पेड़ पर एक चिड़िया है और तुम्हें उसे मार गिराना है, लेकिन बाण जो है चिड़िया की आँख में ही लगना चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से उन्होंने सबसे पहले युधिष्ठिर को पुकारा और बोला कि युधिष्ठिर, पहले तुम सामने आओ और निशाना लगाओ। यह मिट्टी की चिड़िया पेड़ पर लगी हुई है, आपको इसे निशाना लगाना है। तभी गुरुदेव ने बोलते, गुरुदेव बोलते हैं, युधिष्ठिर तुम पहले आओ। तो युधिष्ठिर बोलता है, जो आज्ञा गुरुदेव। फिर गुरुदेव बोलते हैं, ठहरो, बाण चलाने से पहले तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। तभी गुरुदेव ने पूछा कि क्या तुम उस चिड़िया को देख रहे हो? तभी युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, जी गुरुदेव, वह चिड़िया मुझे साफ-साफ दिखाई दे रही है। क्या तुम उस पेड़ को भी देख रहे हो? गुरुदेव ने पूछा। जी हाँ गुरुदेव। फिर गुरुदेव ने कहा, अच्छा अब तुम एक और हट जाओ। तभी जो आदेश गुरुदेव कहते हुए उन्होंने युधिष्ठिर को रोक दिया। दुर्योधन, तुम आगे आओ और निशाना लगाने के लिए तैयार हो जाओ। तभी गुरुदेव जी ने कहा, मैं तो बताओ तुम्हें क्या दिखाई देता है? तब दुर्योधन बोलता है, गुरुदेव मैं इस पेड़ की शाखा पर लगे पत्ते, फल, फूल और आप सब लोगों को साफ-साफ देख रहा हूँ। तभी गुरुदेव कहे, लेकिन तुम्हें जो देखना चाहिए वह नहीं दिख रहे। अच्छा तुम भी हट जाओ। नकुल, अब बात करते हैं नकुल। नकुल तुम आगे आओ और निशाना लगाओ। तो नकुल बोलता है कि हाँ जी गुरुदेव। फिर गुरुदेव बोलते हैं, उधर देखो तुम्हें क्या दिखाई देता है? तो नकुल बोलता है, गुरुदेव मुझे पेड़ पर लगी बैठी चिड़िया दिखाई देती है।
तभी गुरुदेव ने उसे भी रोक दिया, रहने दो शिष्य, तुम यह निशाना नहीं लगा पाओगे। तभी इस प्रकार से राजकुमार आए और उन्होंने इस तरीके से प्रश्न पूछा और सभी ने ऐसा ही उत्तर दिया। तभी गुरुदेव जी ने, वत्स अर्जुन, अब तुम्हारी बारी है। तभी अर्जुन आता है तो अर्जुन बोलता है, जी गुरुदेव। अर्जुन बताओ, तुम्हें सामने पेड़ पर क्या दिखाई देता है? तो तुम्हें सामने पेड़ दिखाई देता है अर्जुन? तो अर्जुन ने कहा, नहीं नहीं गुरुदेव, मुझे पेड़ नहीं दिखाई दे रहा है। क्या तुम्हें चिड़िया दिखाई देती है? तो अर्जुन बोलता है, नहीं नहीं गुरुदेव। तो फिर द्रोणाचार्य फिर पूछते हैं, क्या तुम्हें चिड़िया की आंख भी दिखाई नहीं देती है? तो अर्जुन बोलता है, नहीं गुरुदेव, मुझे केवल चिड़िया की आंख की पुतली ही नजर आ रही है। तो द्रोणाचार्य बोलते हैं, बेटा छोड़ो बाण, अब तुम्हें बाण छोड़ना चाहिए। तभी अर्जुन का बाण छूटा और चिड़िया जमीन पर आ गिरी। इस प्रकार से द्रोणाचार्य बहुत ही खुश हो गए और बेटा तुम धन्य हो, तो तुम आगे चलकर महान धनुर्विद धनुर्धारी बनोगे। इस प्रकार से गुरु द्रोणाचार्य ने सबको शिक्षा दी कि शिष्यों जो एकाग्रचित होकर अपना काम करते हैं उन्हें अवश्य ही सफलता मिलती है। इस प्रकार से तुम्हें अपने जीवन में भी जो भी आप काम करते हो उसे एकाग्रचित होकर एक ही काम को अच्छे से करना चाहिए, जिससे कि आपको सभी को सफलता मिलेगी।